और एनिमे प्रेमियों, मैं हूं KesariNandan और मैं एक्सप्लेन करूंगा jujutsu Kaisen Season 2 का सेकंड एपिसोड। गेतो ने स्टार प्लाज्मा वेसल रिको को बचा लिया और अब गेतो वही उनके उसी कमरे में मज़े से चाय बना रहा है जहां बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। जिस क्यू ग्रुप के मेंबर ने ये सब किया था उसे गेतो ने अपने कर्स से पकड़ रखा था। वहीं गेतो का कर्स उसे चूमने की कोशिश करता है और वो कहता है, मैं आगे से ऐसा कुछ नहीं करूंगा। यहाँ तक कि वो अपने कर्स यूजर वाले काम को भी छोड़ देगा और गांव में खेती करेगा। गेतो ऐसे नाटक करता है जैसे तो उसे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा हो। तभी वो आदमी गेतो को धमकाते हुए कहता है, तुम ये मत भूलो क्यो ग्रुप का सबसे ताकतवर मेंबर भी यहाँ है जो आते ही तुम्हारी छुट्टी कर देगा। तभी गेतो के फोन पे एक मैसेज आता है गोजो का। वो उसे दिखाते हुए कहता है, तुम इसी की बात कर रहे हो। दरअसल गोजो ने पहले ही उसे हरा दिया था। गेतो और गोजो की वजह से क्यो ग्रुप बंद हो जाता है। वहीं तोजी फुशिगुरो, जिसे सोर्सरर किलर भी कहा जाता है, वो एक बोट रेस देख रहा था। उसने रेस में पैसे लगाए हुए थे। उससे मिलने के लिए कॉन्ग आता है जो कि स्टार रिलीजियस ग्रुप से बिलोंग करता है। वो तोजी फुशिगुरो से पूछता है, तुम्हारा काम अभी कहाँ तक पहुँचा? वो कहता है कि उसने अपने कुछ बंदों को गोजो के पीछे लगा दिया है। जब गोजो उनसे लड़ते हुए थक जाएगा तब मैं उन पे हमला कर दूंगा। कॉन्ग कहता है, तुम्हें सारे पैसे गोजो के पीछे नहीं लगाने चाहिए। वो कहता है, कोई बात नहीं, हमारे सारे पैसे वसूल हो जाएंगे जैसे मैं आज ये रेस जीत के हासिल करूंगा। तोजी फुशिगुरो रेस में लगाए पैसे भी हार जाता है। कॉन्ग जाते हुए फुशिगुरो से पूछता है, मेगुमी कैसी है? पर उसे याद ही नहीं था कि मेगुमी है कौन। वहीं गोजो सोचता है कि उस प्लाज्मा वेसल को डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए कि नहीं। वो कहता है, काश हमें शोको की तरह रिवर्स कर्स एनर्जी का यूज कर पाते इसके इलाज के लिए। जब भी शोको उन्हें ये टेक्निक सिखाने की कोशिश करती, सब कुछ उनके ऊपर से ही निकल जाता था। गोजो ने उस लड़की को गोद में उठाया हुआ था और तभी उस लड़की को होश आ जाता है। वो गोजो को एक जोरदार चमाट मारती है। वो गोजो को एक गुंडा समझ रही थी जो उसे मारने आया हो। गेतो रिको से कहता है, तुम शांत हो जाओ, हम तो तुम्हें बचाने आए हैं। रिको कहती है, तुम तो शक्ल से ही झूठे लग रहे हो। तभी लिफ्ट से रिको की केयर टेकर आती है और देखती है कि गोजो और गेतो रिको को रबर बैंड की तरह खींच रहे हैं और उसके कहने पे रिको को छोड़ देते हैं। केयर टेकर मिसातो कहती है, ये लोग सच में हमारे दोस्त ही हैं और इन्होंने ही तुम्हें बचाया। रिको कहती है, वो सब तो ठीक है, पर ये तुम किस पे सवार हो? गेतो उसे बताता है कि ये उसके कर्स टेक्निक का ही हिस्सा है।
रीको कहती है, टेंगन मेरी ही तरह है और ये तो मेरी मर्जी होगी। टेंगन जब मेरी बॉडी को कंट्रोल करे उससे पहले ही मैं उस पर कंट्रोल पा लूंगी। गेतो उसे इग्नोर करते हुए कहता है, लगता है गोजो तुमने अपने फोन पे नया वॉलपेपर लगाया है, जिससे वो गुस्से में आ जाती है। तभी उसे याद आता है कि उसका तो स्कूल भी है। वो जिद करती है कि वो स्कूल जाए। गोजो अपने सेंसे से इस बारे में पूछता है, पर उसके सेंसे को टेंगन से ऑर्डर आया था कि उसे अभी जुजुत्सु हाई ना लाया जाए और इसलिए रिको की बात मान ली जाए। गोजो को गोजो को इस फैसले पर काफी गुस्सा आता है, पर गेतो कहता है रिको का शायद ये आखिरी चांस हो अपने फ्रेंड से मिलने का। अगर उसे एक बार टेंगन ने अब्जॉर्ब कर लिया तो उसकी सारी यादें खत्म हो जाएंगी। केयर टेकर उन्हें बताती है कि रिको के पेरेंट्स छोटे में ही एक्सीडेंट में मारे गए, इसलिए केयर टेकर उनसे रिक्वेस्ट करती है कि उसके पास जितना समय है उसे अपनी दोस्तों के साथ बिताने दिया जाए। गेतो ने अपने कर्स को रिको की रखवाली के लिए उसके पीछे लगाया हुआ था। तभी एकदम से गेतो गोजो को ऑर्डर देता है कि वो रिको को स्कूल में ढूंढे। गेतो कहता है किसी ने उसके दो कर्स को खत्म कर दिया है। तोजी फुशिगुरो एक रेस्टोरेंट में बैठा हुआ टीवी पे बोट रेस देख रहा था और उसने अपने बंदों को काम दिया था रिको को जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए। गोजो और गेतो रिको को स्कूल में ढूंढने लगते हैं। केयर टेकर मिसातो कहती है रिको या तो म्यूजिक रूम में होगी या दूसरी क्लास चैपल में होगी, और वहां से वो अलग-अलग रिको को ढूंढना शुरू कर देते हैं। रिको ने स्पेशली उनसे कहा था कि उसे स्कूल में फॉलो ना करें, पर उनके पास अभी कोई और ऑप्शन नहीं था। फुशिगुरो को कोंग का फोन आता है। वो बताता है कि गोजो जुजुत्सु हाई वापस नहीं गया। कोंग कहता है अगर उन गुंडों ने स्टार वेसल को मार दिया तो तुम्हें मिले सारे पैसे तो वो ही ले जाएंगे। फुशिगुरो कहता है ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, जब तक गोजो रिको के साथ है गोजो की सिक्स आई और लिमिटलेस पावर का सामना कोई नहीं कर सकता। कोंग कहता है क्या तुम भी उसे हरा नहीं पाओगे? वो कहता है क्या पता। और बात करते हुए वो रेस्टोरेंट से बाहर ही जा रहा था। तभी उसकी एक कस्टमर से टक्कर हो जाती है और उस कस्टमर का खाना जमीन पे गिर जाता है। वो कहता है कहाँ जा रहे हो मेरा नुकसान करके। वो फुशिगुरो को देख डर जाता है और उसके मुंह से कोई शब्द नहीं निकलता। फुशिगुरो कहता है तुम्हारा काम जल्दी ही कर दूंगा, बस मेरे तीस मिलियन तैयार रखना, और उसको इग्नोर करता हुआ फोन काट देता है। वहीं गेतो भागता हुआ स्कूल के गलियारे में पहुंच जाता है, जहां एक कर्स यूजर अपने कर्स के साथ वहां पहले से तैयार खड़ा था। वो कर्स यूजर गेतो की टेक्निक को समझ जाता है और कहता है ये कर्स मैनिपुलेशन ही है ना। वो सोचता है कि मेरी टेक्निक चाहे उससे कमज़ोर है पर मैं उसे आराम से हरा दूंगा। वो गेतो को ऑब्जॉर्ब करता है और सोचता है इस तरह का यूजर कभी क्लोज कॉम्बैट यानी आमने सामने की लड़ाई नहीं करते। गेतो कहता है तुम्हारा कोई प्लान आज तुम्हारे कोई काम नहीं आने वाला, और अपना दूसरा कर्स निकाल लेता है। वो सीधा ही उसे निगलने के लिए निकल जाता है।
गेतो को लगता है अब तो उस यूजर का किस्सा खत्म, अब बस एक और कर्स यूजर को ठिकाने लगाना है। तभी बाहर से खिड़की तोड़ वो गेतो पर हमला करने लगता है, पर एकदम से गेतो की जगह एक डॉग दिखाई देता है। वो आदमी उस डॉग के पास जाता है और उसे सहलाने लगता है और कहता है, टोसाका क्या ये तुम ही हो? और वो एक फ्लैशबैक देख रहा था जहां वो जवान था और उसके पेरेंट्स सारे पैसे उसके वेल बिहेव्ड छोटे भाई पे खर्चते थे। उसके पेरेंट्स उसे अजीब समझते थे क्योंकि वो कहता था वो कुछ अजीब चीजों को देख सकता है जो कोई और नहीं देख पाता। ऐसे समय टोसाका वो डॉग ही उसका अकेला फ्रेंड था। ये सब उसके लाइफ का फ्लैशबैक था जो उसे उस समय दिख रहा था जब गेतो उसकी दबा के खातिरदारी कर रहा था। गेतो उससे कहता है, तुम क्यों ग्रुप से हो या स्टार रिलीजियस ग्रुप से? वहीं गोजो रिको को ढूंढते हुए उसके क्लासरूम पहुंच जाता है। सब लड़की रिको को घेर कर कहती हैं, कमीनी तूने बताया नहीं तेरा बॉयफ्रेंड भी है। और वो कहती है, नहीं नहीं वो तो सिर्फ मेरे दूर से भी दूर का रिश्तेदार है। लड़कियां गोजो को उसका चश्मा उतारने को कहती है। गोजो भी ऐसे पोज दे रहा था जैसे उसका फोटोशूट करवा रहा हो। सब लड़की कहती हैं,
वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय।
तभी टीचर आती है और कहती है, सब शांत हो जाओ, ये सब चीजें तुम्हें शोभा नहीं देती, और खुद उससे चुपके से अपना फोन नंबर दे देती है। गोजो रिको को लेके निकल जाता है। गोजो कहता है, तुम्हारे पीछे कर्स यूजर लगे हुए हैं। वो उसे अपने पावर से उठा के ले जाता है और कहता है, हम जुजुत्सु हाई के लिए निकल रहे हैं। दूसरा कर्स यूजर उन्हें देख के कहता है, इसके लिए तीस मिलियन मिलने वाले हैं, ये तो एक बच्चा है। तभी पीछे उसकी ये बातें केयर टेकर मिसातो सुन रही थी और कहती है, तुम्हारी आउटफिट तो क्यों ग्रुप से भी बदतर है, और उस पर हमला कर देती है अपने झाड़ू से। तभी गेतो भी आ जाता है और अपने कर्स एनर्जी से उसे पकड़ लेता है। आदमी पिघल जाता है। केयर टेकर कहती है, क्या वो शिकिगामी है? गेतो कहता है, नहीं, ये तो उसकी एक टेक्निक है। गोजो को उसी आदमी ने घेर रखा था और वो हर जगह फैला हुआ था। उसे गोजो को पता लग जाता है कि रिको पे तीस मिलियन का इनाम है। वो और क्लोन को बनाने लगता है। गोजो अपनी पावर इन्फिनिटी से उनको कंट्रोल कर रहा था। गोजो कहता है, ये शिकिगामी नहीं क्लोन है, इसलिए मार खाने पर भी ये गायब नहीं हो रहे। अगले दो क्लोन भी उस पर हमला करने आते हैं, जिसे वो बीच में ही रोक देता है और उनको मारता है। वो बताता है कि मुझे पता है तुम एक टाइम पे पांच क्लोन ही बना सकते हो। वो कहता है, तुम्हें ये सब कैसे पता? गोजो कहता है, बस मेरी नजरें ही कुछ तेज हैं, और अपनी कर्स एनर्जी टेक्निक के बारे में बताता है। अगर कोई भी उस पर हमला करता है उसकी रफ्तार धीरे धीरे स्लो हो जाती है और उनका हमला कभी उस तक पहुंच ही नहीं पाता।
और मैं अपने कर्स एनर्जी को एम्पलीफाई करके किसी भी चीज़ को रोक सकता हूँ। गोजो अपना हाथ बिल्डिंग की तरफ कर अपनी टेक्निक ब्लू का यूज़ करता है और और उस असली कर्स यूज़र के पास पहुंच जाता है जो कि बिल्डिंग में ही छुपा था और उस पर अपनी रिवर्स टेक्निक रेड का यूज़ करता है। उसे एक मुक्का मारते हुए कहता है, सॉरी टेक्निक फेल हो गई, मुझे लगा था इस बार ये टेक्निक मैं यूज़ कर पाऊंगा। तभी रिको को एक मैसेज आता है जिसमें वो देखती है मिसातो जो कि एक केयर टेकर थी उसे किसी ने किडनैप कर लिया है। इस तरह ये एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है।